Dosto finally आज Samsung ने गैलेक्सी M30 को इंडिया की मार्केट में लॉन्च कर दिया है। इसके price start होते हैं चौदह हजार नौ सौ नब्बे रुपए से, जिस पर हमें Triple rear camera और super AMOLED display भी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Samsung galaxy M30 की कंफर्म specifications की बात करेंगे। तो बिना स्किप के दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों वीडियो को LIKE जरूर करें। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज दोस्तों नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर साइड में उस बेल आइकन को दबाकर चैनल को SUBSCRIBE भी जरूर कर ले। तो बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ लेते हैं। शुरुआत करते हैं मोबाइल फोन की specification से। अगर डिस्प्ले की बात करें तो गैलेक्सी M30 पर हमें 6.4 इंच की FHD plus super AMOLED display देखने को मिल जाएगी, जिस पर हमें दोस्तों एक infinity U notch भी देखने को मिल जाती है। अगर स्क्रीन टू बॉडी रेशो की बात करें तो मोबाइल फोन पर हमें 90% स्क्रीन टू बॉडी रेशो देखने को मिल जाता है। अगर एस्पेक्ट रेशो की बात करें तो हमें 19.5 रेशो 9 का एस्पेक्ट रेशो भी देखने को मिल जाएगा। तो बात करते हैं मोबाइल फोन की परफॉर्मेंस की। तो गैलेक्सी M30 पर हमें Exynos 7904 का chipset मिलेगा, जिसे 1.8 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक किया गया है। अगर रैम और स्टोरेज की बात करें तो ये मोबाइल फोन हमें दो वेरिएंट्स में मिलेगा, चार जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज और छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज। दोस्तों गैलेक्सी M30 के स्टोरेज को हम पाँच सौ बारह जीबी तक बढ़ा सकते हैं। अगर कैमराज की बात की जाए तो दोस्तों मोबाइल फोन पर हमें Triple रियर कैमरे का सेटअप मिलेगा। अगर रियर साइड के मेन कैमरे की बात करें तो हमें तेरह मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा, जिसका एपर्चर होगा एफ वन पॉइंट नाइन और सेकेंडरी कैमरा में पांच मेगापिक्सल का मिलेगा, जिसका एपर्चर होगा एफ टू पॉइंट टू और दोस्तों जो थर्ड सेंसर होगा वो भी हमें पांच मेगापिक्सल का मिलेगा, जो एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा होगा, जिससे दोस्तों हम इसे वाइड एंगल में भी पिक्चर कैप्चर कर सकते हैं। अगर सेल्फी कैमरे की बात की जाए तो गैलेक्सी M30 पर हमें 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी के लिए कैमरा भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों सेल्फी के लिए Samsung galaxy M30 पर एक बेस्ट कैमरा देखने को मिल जाता है। अगर बैटरी की बात की जाए तो मोबाइल फोन पर हमें 5000 मिली एम्पियर की फास्ट चार्जिंग वाली बैटरी मिलेगी, जिस पर हमें USB C type port भी देखने को मिल जाता है। और दोस्तों ये मोबाइल फोन फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट कर लेता है। और दोस्तों मोबाइल फोन पर हमें out of the box Android 9 pie देखने को मिल जाएगा और Samsung की खुद की यूआई भी हमें देखने को मिल जाती है। और साउंड के लिए दोस्तों इस पर हमें डॉल्बी एटम्स देखने को मिल जाएगा, जो हमें साउंड क्वालिटी को बेहतर बना देता है। और दोस्तों सभी तरह के इस पर हमें बेसिक सेंसर्स भी देखने को मिल जाएगी। दोस्तों physical fingerprint scanner mobile phone के रियर साइड में हमें देखने को मिल जाता है, जो मोबाइल फोन के बीच में दिया गया है। और देखा जाए तो Samsung galaxy M30 पर हमें एक अच्छी specifications देखने को मिल जाती है। अगर प्राइसिंग की बात की जाए तो दोस्तों मोबाइल फोन के बेस वेरिएंट का प्राइस चौदह हजार नौ सौ नब्बे रुपये देखने को मिलते हैं, जिसमें हमें चार जीबी की रैम मिलेगी और चौसठ जीबी का इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिल जाता है। और छह जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के प्राइस हमें सत्रह हजार नौ सौ नब्बे रुपये देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों कहीं ना कहीं देखा जाए तो Samsung galaxy M30 का chipset हमें वीक नजर आता है। दोस्तों Exynos 7904 इतना पावरफुल chipset नहीं माना जाता। दोस्तों वैसे मोबाइल फोन पर हमें super AMOLED display, एक बड़ी बैटरी और अच्छे कैमरास भी देखने को मिल जाता है। कहीं ना कहीं दोस्तों डिसअपॉइंट करने वाली बात यह है कि मोबाइल फोन पर हमें एक वीक चिपसेट, chipset देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को LIKE करें, चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ दोस्तों नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को SUBSCRIBE भी जरूर कर ले। तो चलिए दोस्तों अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी।